हेलो बच्चों, तो CLASS 9th PHYSICS CHAPTER MOTION, और इससे पिछले लेक्चर में हमने पढ़ी थी इक्वेशंस ऑफ MOTION, और इक्वेशन ऑफ MOTION के हमने दोनों टाइप की थी, ग्राफिकली और एल्जेब्रिकली। ठीक है, तो दोनों टाइप से हमने आपको MOTION ऑफ इक्वेशंस डेरिवेशन करने सिखाए और जो आप यूज़ कर सकते हैं, जो आपके एग्जाम में आएंगे। तो आज हम इसे थोड़ा क्लियर करते हैं, इसके ऊपर जो NUMERICALS आते हैं। ठीक है, तो आज हम एक न्यूमेरिकल पोर्शन लेंगे कि NUMERICALS इस पर कैसे आते हैं। तो देखिए, पहले तो हम इक्वेशंस ऑफ MOTION लिख लेते हैं कि हमारे पास इक्वेशन ऑफ MOTION जो है वो है थ्री यहाँ इक्वेशंस ऑफ MOTION। तो फर्स्ट इक्वेशन थी आपकी v is equal to u plus a t, second equation थी s is equal to u t plus half a t square, और जो थर्ड इक्वेशन थी वो थी v square is equal to u square plus two a s। In terms को आप जानते हैं, v है फाइनल वेलोसिटी, u है इनिशियल वेलोसिटी, a है एक्सीलरेशन, v क्या है फाइनल वेलोसिटी, u क्या है इनिशियल वेलोसिटी, a क्या है एक्सीलरेशन, t है टाइम और s है आपका डिस्प्लेसमेंट। ठीक है जी, तो ये थे कंडीशंस आपके टर्म्स। तो इसमें सिंपल NUMERICALS आते हैं और आपको देखना है कि कौन सी इक्वेशंस हम यूज़ कर सकते हैं, कोई कंडीशन नहीं है आपके पास। ठीक है, आपको न्यूमेरिकल मिले उसमें से वैल्यू रख लीजिए, जो जो वैल्यू आपको गिवन है, after that you can use, किसी को भी यूज़ कर लीजिए। तो देखिए, जैसे हम बोल सकते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, a car is at rest and starts and its speed become 54 kilometer per hour in 10 second, find its acceleration. ठीक है, NUMERICALS आएंगे तो NUMERICALS आपको पढ़ना है, सिंपल लिखना है। तो देखिए, a car is at rest and starts and its speed becomes 54 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, इसकी स्पीड 54 किलोमीटर पर आवर्स हो जाती है in 10 second, find its acceleration. तो देखिए एक कंसेप्ट याद रखना है, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, ठीक है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर, आपको हमेशा रखना है, कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है, क्लियर है। तो यहाँ पर जो केस हो गया इसका मतलब गिवन क्या है, u is equal to zero है, क्लियर है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पर है और मूव करता है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। फिर वो जो वेलोसिटी गेन करता है उसको हम बोलते हैं फाइनल बी। वी कितनी है, 54 किलोमीटर पर आवर, ये टाइम है, दिखाई दे रहा है तो सिंपल। चलिए जी, फाइंड पूछ रहा है ए, तो आपको समझ में आ रहा है कि देखो u है, v है, t है, a है, u है, v है, t है, a है, तो फर्स्ट वाले को लगा दें सिंपल सा। लेकिन लगाने से पहले एक चीज़ और सोच लीजिए आप कि देखिए टाइम आपका सेकंड में है और यहाँ पर जो स्पीड दे रखी, वेलोसिटी दे रखी है वो उसकी आवर्स में दे रखी है, किलोमीटर पर आवर्स में, तो हमें इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, यूनिट सेम होनी चाहिए कंपेयर के साथ। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं v is equal to fifty four into five upon eighteen. मैंने आपको बताया है कि अगर कोई स्पीड और वेलोसिटी किलोमीटर पर आवर्स में है और आपको वो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो आप डायरेक्टली उसे फाइव अपॉन एटीन की मल्टीप्लाई कर दीजिए, अदरवाइज पहले किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कीजिए और आवर्स को सेकंड में कन्वर्ट कीजिए, फिर आप सोल्व कर लीजिए, तब भी वही जो आंसर है वही आएगा, ठीक है। ये हमने सोल्व करके ही लिखा है। तो एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर होते हैं और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो ये हो गया फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड, क्लियर है, फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड हो गया। चलिए जी, तो अब लगा देते हैं by first equation, by first equation of motion, ठीक है। क्या कहते हैं equation of motion, v is equal to u plus A T. चलिए जी, v की वैल्यू 15, u zero, a find करना है, t की वैल्यू 10, क्लियर है। तो ten A is equal to fifteen, so A is equal to fifteen by ten, that is five, sorry five से काट लीजिए तो three by two, five three जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन, थ्री बाई टू। यूनिट क्या होती है इसकी, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये ऐसे आप डिवाइड भी कर लें तो ये हो जाएगा one point five metre पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो इस टाइप से हमें क्वेश्चन करना है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, ठीक है, क्वेश्चन कुछ नहीं, क्वेश्चन सिंपल होते हैं, आपको कंसेप्ट आना चाहिए बस। सबसे पहले आपको गिवन वैल्यू रखना है, फिर आपको ये चेक करना है कि कोई वैल्यू हमें कन्वर्ट तो नहीं करनी, यानी जब सोल्व करेंगे तो सबकी यूनिट सेम होनी चाहिए उसी टर्म्स में जो हम सोल्व कर रहे हैं। And after that using the equations आप यूज़ कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो एक car changes its speed 40 metre per second to 80 metre per second in 4 second, find its acceleration. ठीक है जी, तो देखिए a car changes its speed 40, चल किससे रही थी, 40 से चल रही थी, इसका मतलब u क्या है, u आपका 40 है। कितनी हो गई, 80 हो गई, इसका मतलब ये v है। कितना टाइम लगा, 4 सेकेंड लगा। ए पूछ रहा है आपसे, सिंपल क्वेश्चन हो गया। देख लीजिए ये मीटर पर सेकंड, ये मीटर पर सेकंड, सेकंड आपको कुछ चेंज नहीं करना, बस इक्वेशन लेनी है फर्स्ट। तो y फर्स्ट इक्वेशन लगा दीजिए, v is equal to u plus eighty, तो 80 is equal to 40, a find करना है, t की वैल्यू 4 रख लीजिए। ठीक है जी, तो देखिए 40 इसे माइनस कर दीजिए इधर, तो 80 माइनस 40 is equal to four A, तो 80 में से 40 गया तो 40, four A is equal to 40, तो A is equal to forty by four, that is 10 metre per second square. This is the answer. Clear है? तो इस तरह से आप क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन में मैंने बताया कुछ नहीं है, केवल given value, check, unit convert तो नहीं करनी कोई, after that putting and solve. A bus is moving with speed 30 metre per second, apply brake and comes to rest in 5 second, find its acceleration. Reality में एक्सीलरेशन होगा या डी एक्सीलरेशन होगा ये आपको समझ में आ जाएगा। अगर नेगेटिव आता है तो हम इसको डी एक्सीलरेशन बोलते हैं, और वैसे भी समझ में आ रहा है कि चल रही थी, ब्रेक लगाया है, रेस्ट पर आई है, तो ये डी एक्सीलरेशन होगा। जिसका मतलब यहाँ पर जो ए आपका आएगा वो नेगेटिव आएगा और उसको हम बोल देते हैं डी एक्सीलरेशन या रिटार्डेशन। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए a bus is moving with speed, तो ये यू है या वी है बताइए फटाफट। अब बस इज मूविंग, चल रही है, इसका मतलब इनिशियल है, तो ये यू है आपकी, तो u is equal to 30 metre per second. Brake apply and comes to rest, comes to rest यानी रुक गई, तो इसका मतलब वी अब जीरो है। कितने टाइम में? 5 सेकेंड में। आपसे पूछा ए क्या है, तो क्या यहाँ भी फर्स्ट इक्वेशन का यूज कर सकते हैं? कर सकते हैं, ठीक है, आप कहीं से भी कर लीजिए। आपको पता है टी यू वी, तो सबसे आसान वी पड़ेगी आपको, तो v is equal to U plus A T, V zero है, यू थर्टी है, प्लस ए पता नहीं, और टाइम है 5, तो देखिए five A is equal to minus thirty, भाई इधर लाएंगे तो ए की वैल्यू कितनी हो गई, minus thirty by five, that is minus six metre per second square. ठीक है, आंसर आपका देखिए नेगेटिव आ रहा है, तो this is called a retardation, retardation और या डी एक्सिलरेशन। क्लियर है? तो इस टाइप से क्वेश्चंस आते हैं। और देखिए question, a train is travelling with speed 90 kilometre per hours, apply brake, apply brake, ठीक है, इसने ब्रेक अप्लाई करे Apply brakes and retardation या deceleration one by two metre per second square. तो आपसे पूछ रहा है find the distance when it comes to rest, यानी वो डिस्टेंस कवर करनी है कि जब तक वो रेस्ट पर आने तक चलती रहेगी। ठीक है, a train is travelling with speed 90 kilometre per hour, apply brakes are brake मतलब करने से उसका डी एक्सीलरेशन हो गया one by two metre per second square. Find the distance when it comes to rest. ठीक है, तो उस वहाँ से अप्लाई करने से और जब तक रेस्ट आई है उसकी आपको डिस्टेंस फाइंड करनी है। तो इसमें देखिए क्या क्या गिवन है आपको, ये यू हो गया, समझ में आ रहा है, 90 किलोमीटर पर आवर्स, रेस्ट पर आ गई है तो वी जीरो हो गया, ए दे रखा है, इस बार आपको ए दे रखा है, टी नहीं दे रखा, और ये ए कितना है one by two metre per second square. एक चीज़ बताइए बस इसमें, यहाँ एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको, जो बच्चे ज़्यादातर गलती कर जाते हैं कि ए को one by two metre per second square ही लिख लेते हैं। ये इसने अप्लाई करा है और रिटार्डेशन हुआ है, एक्सीलरेशन हुआ है, तो ये वन बाई टू है या माइनस वन बाई टू है, ये माइनस वन बाई टू है, बस ये याद रखना है हमें भाई। ये डी एक्सीलरेशन हो रहा है तो इसकी जो वैल्यू है वो है minus one by two, clear है। बस अगर आप इसे ध्यान रखेंगे तो आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। आपको एस फाइंड करना है, ठीक है, एस फाइंड कर सकते हैं हम यहाँ से इजीली। तो देखिए आपके पास यू है, वी है, ए है, एस है, और ए जो है वो मीटर पर सेकंड में है और यू किसमें है, 90 किलोमीटर पर आवर से। तो पहले तो आपको यू को चेंज करना पड़ेगा, ninety five upon eighteen, eighteen five ज़ा नाइन्टी एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड। ठीक है, यूनिट सेम होनी चाहिए। चलिए जी, ए है, यू है, वी है, एस है, टी नहीं है, तो टाइम की दोनों को छोड़ दो, थर्ड वाली को ले लो। तो बाई थर्ड्स, बाई थर्ड इक्वेशन, तो थर्ड इक्वेशन ले लीजिए आप, V square minus U square is equal to two A S, V कितना है जीरो, यू कितना है ट्वेंटी फाइव, टू ए कितना है वन बाई टू माइनस का, और एस हमें फाइंड ही करना है। तो देखिए ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा सिक्स टू फाइव, माइनस टू से टू कट जाएगा, माइनस एस, माइनस से माइनस भी कट जाएगा तो एस की वैल्यू हो जाएगी सिक्स टू फाइव मीटर, यानी ये वो डिस्टेंस है जो अप्लाई ब्रेक करने पर जो ट्रेन है आपकी वो रेस्ट पर आ जाएगी। ठीक है, तो बहुत सिंपल कंसेप्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको क्वेश्चंस को थोड़ा पढ़ना है डीपली और इन छोटी-छोटी बातों का याद रखना है कि माइनस एक्सीलरेशन तो नहीं लगना भाई, अगर बढ़ रहा है एक्सीलरेशन तो पॉजिटिव लगना है, अगर घट रहा है तो नेगेटिव ही लेना पड़ेगा। ठीक है, तो ये चीज़ रखनी है आपको याद। चलो एक क्वेश्चन और लेते हैं। A bus starts from rest, a bus start from rest, ठीक है, with a uniform acceleration, uniform acceleration मान लीजिए 0.1 metre per second square for 2 minutes. ठीक है, 2 मिनट्स के लिए इसके पास कितना एक्सेलरेशन था, 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का। आपसे पूछ रहा है find the speed, find the speed, अब मतलब कितनी स्पीड हो जाएगी रिक्वायर्ड एंड डिस्टेंस कवर्ड। ठीक है, आपको स्पीड बतानी है और आपको डिस्टेंस भी बतानी है, इसमें कितनी स्पीड रिक्वायर्ड हो जाएगी, मतलब कवर कर लेगा और कितनी डिस्टेंस कवर करेगा। तो देखिए पहले क्या आप मिल रहा है हमें, एक बस स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट, यू जीरो है, एक्सीलरेशन बढ़ रहा है, टाइम भी मिल गया हमें टू मिनट, टू मिनट इसको हम लिख सकते हैं टू इंटू सिक्सटी यानी वन ट्वेंटी सेकेंड, बाई सेकेंड में सेकेंड में रखना था। वी निकालना है एक तो हमें, तो यू, यू है, ए है, टी है, तो वी निकाल सकते हैं, वी तो निकाल लीजिए, v is equal to U plus A T, तो वी है आपका निकालना है, यू है जीरो, ए है आपका जीरो पॉइंट वन और टाइम है वन ट्वेंटी, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो that is twelve metre per second.
क्लियर है? तो आपकी जो स्पीड आ गई वो आ गई 12 मीटर पर सेकेंड। अब पूछ रहा है कि डिस्टेंस कितनी कवर करेगा, तो सेकंड इक्वेशन को लगा लीजिए आप। अब S is equal to U T plus half A T square, ठीक है। तो एस निकालना है, यू आपको पता है जीरो ही है, तो जीरो इंटू टी, ये तो जीरो हो गया, plus one by two, A कितना है जीरो पॉइंट वन और टी कितना है, टी है आपका वन ट्वेंटी। क्लियर हो गया? तो एस इज इक्वल टू ये तो जीरो हो गया, इसको हम सोल्व कर लेते हैं, one by two, zero point one, one twenty and one twenty. समझ में आ रहा है, टी स्क्वायर है तो इसकी यहाँ से डिवाइड कर देते हैं सिक्सटी टाइम्स, सिक्सटी की इसमें मल्टी-, मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, और सिक्स की वन ट्वेंटी में मल्टीप्लाई कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा सात सौ बीस मीटर। क्लियर है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। मैंने बताया कि क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं होता, इन क्वेश्चन में केवल आपको वैल्यू को रखना है ध्यान से। फर्स्ट चीज़ माइंड में रखना है कि वैल्यू जो गिवन है उन्हें रख लीजिए। सेकंड चीज़ चेक कीजिए कि कहीं आपको कोई यूनिट तो चेंज नहीं करनी है। और थर्ड चीज़ आप देख लीजिए कौन सी क्वेश्चंस हम इजीली सोल्व कर सकते हैं और कौन सी क्वेश्चन से वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जो आपको कराए थे मैंने, ठीक है। और आप चाहें तो और भी क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इसमें, आप करें, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कितने भी क्वेश्चंस करा लें वो उतना ही कम है। तो वीडियो में आप समझ रहे हो कि सभी क्वेश्चन तो आ नहीं सकते, फिर भी आपको कोई डाउट लगता है तो कमेंट करें और हम उस टाइप के क्वेश्चंस और कराएंगे आपको, ताकि आपकी फिजिक्स का बेस स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Best of luck.